Hi guys, welcome back to my channel. स्वागत है आप सबका। तो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मिर्च का अचार। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए गाइस, ये मैंने ली है आधा के जी मिर्च और ये मैंने धो ली है, अच्छे से वॉश कर ली है। अब देखिए, इनको मैं थोड़ी देर धूप में रखूँगी। तो उसके लिए मैंने एक छेदों वाली थाली ली है, जाली वाली। इसमें मैं अच्छी अच्छी मिर्चें इसमें से छेक कर रख लूँगी। थोड़ी सी भी कटी या फटी मिर्च हो तो उसको आप निकाल दीजिए। ये देखिए गाइस, मैंने सारी मिर्ची इस जाली वाली प्लेट में निकाल ली हैं और ये कुछ मिर्चें थी जो मैंने बचा दी हैं, मुझे अच्छी नहीं लग रही थी, वो मतलब ठीक नहीं थी। अब मैंने सबको रख दिया है धूप में। ये मैंने सरसों रख दी थी जो कि सूख चुकी है। अब मैं इसको इस सिलबटने पे इसकी सरसों की दाल बना लूँगी, हमारे यहाँ राही बोलते हैं। और ये देखिए मिर्चें जो है अच्छी तरीके से सूख चुकी हैं। और ये देखिए सौंफ है, इसको भी मैंने अच्छे से धूप लगा ली है। और मैं इसमें से ये बड़ी बड़ी जो लकड़ियाँ हैं ये हटा दूँगी। ये गाइस मेरी पिछले साल की सौंफ थी, आप नहीं मंगा लीजिए। और ये देखिए मैं इस तरीके से इसको सिलबटने पे आप हम चकिया से भी कर सकते हैं, जो चक्की होती है घर पे, लेकिन ये क्वांटिटी बहुत कम है तो इस वजह से मैं इसको सिलबटने पे ही इसकी दाल बना ले रही हूँ सरसों की। ये देखिए गाइस, इस तरीके से ज़्यादा पीसना नहीं है, बस उसके मतलब कि थोड़ा दरदरी हो जाए, इस तरीके से हम कर लेंगे। गाइस मैंने नीचे पेपर बिछा लिया है, इसलिए सरसों के दाने बहुत महीन होते हैं, फैल जाते हैं, तो पेपर पर ही गिरे, नहीं तो उनको समेटना फिर बहुत मुश्किल हो जाता है, चारों तरफ फैल जाते हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे दूसरी प्लेट में और फिर देखिए इसको हम सूप में डालकर इस तरीके से फटक लेंगे और ये जो काला काला छिलका है ये सारा निकल जाएगा। तो मैं पहले सारी जो दाल ये सरसों है इसको मैं राई में कन्वर्ट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, इसको मैंने छान लिया है, अच्छे तरीके से फटक लिया है। और ये देखिए सौंफ है जिसको मैंने मिक्सर में पीस लिया है, थोड़ा दरदरा पीसा है। और ये जो मिर्चें हैं, अब इन मिर्चों में जो है हम चीरा लगाएंगे। आप मिर्च हाथ को अच्छे से सूखा रखें, भीगे ना हो, और चाकू भी सूखा ही लें। इस तरीके से हम इस पे चीरा, सभी मिर्चों में चीरा लगा लेंगे। ये देखिए गाइस, इससे चीरा भी लग जाएगा और आप चेक भी कर सकते हैं कि मिर्चों में अंदर कुछ कीड़ा या कोई नुक्स तो नहीं है। इस तरीके से गाइस हम ये सारी जो मिर्चें हैं इनमें सभी में अच्छे से चीरा लगा लेंगे इस तरीके से। गाइस चीरा आपको ऊपर से लेकर बिल्कुल मिर्च में, पूरी मिर्च में लगाना है एकदम से। इस तरीके से मैं ये सारी मिर्चों में चीरा लगा के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने सारी मिर्चों में इस तरीके से चीर ली हैं सभी मिर्चों को। अब हम मिलाएंगे मिर्चों में भरने के लिए मसाला। तो सबसे पहले यही सरसों की जो मैंने दाल करके रखी है राई, मैं यही सबसे पहले लूँगी।
गाइस अगर आप ज़्यादा भरना चाहें मसाला मिर्चों में तो आप थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा भी रख सकते हैं। मैं तो थोड़ा ही भरती हूँ। और फिर मैंने इसमें डाल ली है सौंफ, हल्दी पाउडर। इसमें हल्दी पाउडर डाल लिया है। गाइस मिर्चें हैं, मिर्चों का अचार है तो इसमें लाल मिर्च तो नहीं पड़ेगी। और मैं इसमें सफ़ेद नमक डाल लिया है। नमक आप स्वाद अनुसार डालें मिर्च में। और क्योंकि गाइस इसमें हम काला नमक भी ऐड करेंगे तो सफ़ेद नमक और काला नमक दोनों लो नमक का आप आपस में रेशियो रखिए, तब डालिए। ये देखिए गाइस मैंने सभी मसाले डाल लिए हैं। काला नमक, सफ़ेद नमक, हल्दी, सौंफ और राई। बस इतने ही मसाले इसमें मैंने ऐड किए हैं। गाइस ये कोई मसाला भुना हुआ नहीं है। ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा सिरका लिया हुआ है। ये जो मैंने घर पे बना के रखा था वो, और ये है सरसों का तेल। इसमें देखिएगा, इसमें बिल्कुल थोड़ा सा सरसों का तेल डालूँगी कि ये बस मसाला ही अच्छे से गुथ जाए, बस इतना ही इसमें सरसों का तेल मैं डालूँगी और कोई भी एक्स्ट्रा तेल नहीं डालूँगी। मेरा मसाला बस अच्छे से मिल जाए। ये देखिएगा, फिर सभी मसाले को हम अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा मुझे तेल कम लग रहा है तो थोड़ा सा और डाले ले रही हूँ। बस इतना ही तेल पर्याप्त है और इतना मसाला उन मिर्चों के लिए पर्याप्त है। ये देखिए मैंने सारा मसाला अच्छे से जो है मिला लिया है। अब हम ये मिर्चें इसी मसाले में भरेंगे। इसी मसाले के साथ मैं गाइस मैंने कोई भी मसाला बिल्कुल भी नहीं भूना है। सारे मसाले मेरे कच्चे ही हैं और भून के जो मसाले भरते हैं वो अलग तरीके से। ये देखिए गाइस, और आप फिर ये मिर्च भर के गाइस आपको बिल्कुल मिर्च अंदर से भरनी है और भर के फिर इनको आपके हाथ तो चिकने होते ही हैं, उन्हीं हाथों से आपको ऊपर से इनको अच्छे से पोंछ देना है, जिससे कि चिकनाहट ऊपर भी पूरी मिर्च में लग जाएगी। यहाँ तक कि डंठल में भी चिकनाहट लग जानी चाहिए बस। ये देखिए गाइस, इसी बस इसी ऐसे ही मैं ये सारी मिर्चें जो है भर लूँगी अच्छे से। ये देखिए गाइस, और इसमें बस आपको इतना ही ऐड करना है और आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी मसाला भून के डालने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी एक्स्ट्रा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी ये मिर्च का अचार एक साल आपका आराम से चल जाएगा। ये देखिए गाइस, मैं मोटी वाली मिर्च नहीं डालती हूँ अचार में, वो कम पसंद करते हैं क्योंकि उसमें मसाला बहुत ज़्यादा भर जाता है, इसलिए मैं ये पतली वाली मिर्च ही डालती हूँ। आप भी एक बार ट्राई करिए, ये किसी भी रसीली सब्ज़ी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। ये देखिए गाइस, मैंने सारी मिर्चों को जो है अच्छे से भर लिया है मसाला। उतना मसाला मेरा पर्याप्त हो गया था सभी मिर्चों के लिए।
ये देखिए गाइस, मैंने छोटा सा कंटेनर लिया है और ये मेरे यहाँ शॉप है तो जॉय के फ्रूट क्रीम का छोटा सा डब्बा है, मैं उसी में ही सारी मिर्चें रख ले रही हूँ। आपके यहाँ कोई भी कांच का या फिर चीनी मिट्टी का बर्तन हो या कोई भी प्लास्टिक का बर्तन हो तो आप उसमें अच्छे से भर लीजिए। अब देखिए गाइस, ये मैं सारी मिर्चें जो है इसमें भर लूँगी और मैं कोई भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डालूँगी, ना ही मैंने डाला है। और मैं देखिए गाइस, ये डब्बा ऊपर तक बिल्कुल भर गया है, लेकिन थोड़ा छोटा था तो गाइस भर तो चुका है, लेकिन ये जो मिर्चें हैं ना ये सुबह तक पटक जाएंगी एक दिन में, ये जो है इसमें पच जाती हैं, फिर ये डब्बा थोड़ा सा खाली हो जाएगा। तो ये गाइस मैंने देखिए डब्बे को अच्छे से बंद कर दिया है, कोई भी एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डाला है। आप देख सकते हैं डब्बे को मैंने कुछ भी नहीं डाला है, बस मिर्चें ऐसी ही भर दी हैं और मेरा ये मिर्च का अचार एक साल तक अच्छे से चल जाएगा। ये देखिए गाइस, ये पटक के 24 घंटे में इतना ही रह जाएगा, मतलब मैंने आपको बताया है ना कि कम से कम दो अंगुल पटक जाएगा। और फिर आप डब्बे को अच्छे से दो तीन दिन तक सुबह सिर्फ एक बार अच्छे से डब्बे को हिला दीजिए और ये अचार खाने के लिए रेडी हो जाएगा पाँच से छः दिन में। गाइस अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो।